नमस्कार, साक्षी न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों के नए सिरे से परिसीमन का काम पूरा हो गया है और अब Modi Sarkar के वादे के अनुरूप जल्द ही इस केंद्र शासित प्रदेश में पहले विधानसभा चुनाव कराए जाने का रास्ता साफ हो गया है। लेकिन परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को लेकर बड़ा राजनीतिक बवाल भी खड़ा हो गया है, क्योंकि Pakistan के सुर में सुर मिलाते हुए कश्मीर के राजनीतिक दलों ने भी परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को खारिज कर दिया। हम आपको बता दें कि उच्चतम न्यायालय की सेवानिवृत्त न्यायाधीश रंजना प्रकाश देसाई की अध्यक्षता वाले तीन सदस्यीय परिसीमन आयोग ने दो साल के अपने निर्धारित कार्यकाल में एक कठिन और चुनौतीपूर्ण कार्य पूरा करते हुए कश्मीर क्षेत्र में विधानसभा सीटों की संख्या सैंतालीस, जबकि जम्मू क्षेत्र में विधानसभा सीटों की संख्या तिरतालीस रखने की अनुशंसा की है। आयोग ने जम्मू में छह अतिरिक्त विधानसभा सीटों और कश्मीर में एक अतिरिक्त सीट का प्रस्ताव रखा है। यानी परिसीमन आयोग ने जम्मू कश्मीर विधानसभा में सीटों की संख्या में चार की वृद्धि की है। केंद्र सरकार यदि आयोग की रिपोर्ट को अक्षरशः स्वीकार करते हुए अधिसूचित कर देती है तो जम्मू कश्मीर विधानसभा में सीटों की कुल संख्या नब्बे हो जाएगी। फिलहाल इनकी संख्या छियासी है, जिनमें से सैंतीस सीट जम्मू में जबकि छियालीस कश्मीर में है। परिसीमन आयोग की रिपोर्ट में सबसे बड़ी बात क्या है? परिसीमन आयोग ने एक समान जनसंख्या अनुपात बनाए रखने के लिए जम्मू क्षेत्र की अधिकांश विधानसभा सीटों की सीमाओं को फिर से निर्धारित किया है और निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या सैंतीस से बढ़ाकर तैंतालीस कर दी है। आयोग ने जम्मू में अनुसूचित जाति को सात और अनुसूचित जनजाति समुदाय को पांच सीटें आरक्षित करके बड़ा प्रतिनिधित्व भी दिया है। विधानसभा की नई सीटें किन जिलों में हैं? नई सीटें छह जिलों डोडा, किश्तवाड़, सांबा, राजौरी, कठुआ और उधमपुर से बनाई गई हैं। इसके साथ ही डोडा, किश्तवाड़ और सांबा में अब तीन तीन सीटें, उधमपुर में चार, राजौरी में पांच और कठुआ की छह सीटें हो जाएंगी। किश्तवाड़ जिले को एक विधानसभा सीट पद्देर नागसेनी मिली है। डोडा जिले की नई सीट डोडा पश्चिम है। जसरोटा कठुआ में नई सीट है। उधमपुर में रामनगर और सांबा में रामगढ़ नई सीट है। इसके साथ ही आयोग ने जनता के आक्रोश को देखते हुए जम्मू जिले के सुचेतगढ़ निर्वाचन क्षेत्र को बरकरार रखा है। किन सीटों पर आरक्षण रहेगा? परिसीमन आयोग ने पांच सीटें राजौरी, थाना मंडी, सुरनकोट, मेंढर और गुलबगढ़ अनुसूचित जनजाति समुदाय के लिए आरक्षित की हैं। सात सीटें रामनगर, कठुआ, रामगढ़, बिशराह, सुचेतगढ़, माड़ और अखनूर को अनुसूचित जाति समुदाय के लिए आरक्षित किया गया है। देखा जाए तो कुल नब्बे विधानसभा क्षेत्रों में से नौ को अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित रखा गया है। इन नौ क्षेत्रों में छह जम्मू में और तीन कश्मीर घाटी में है।
रिपोर्ट में विशेष सिफारिशें क्या की गई हैं? इसके अलावा परिसीमन आयोग ने राजौरी और पुंछ के क्षेत्रों को अनंतनाग संसदीय सीट के तहत किया है। आयोग ने यह भी सिफारिश की है कि केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा में कम से कम दो सदस्य मनोनीत हों, जिनमें से एक कश्मीरी प्रवासी समुदाय की महिला हो। आयोग ने Pakistan के कब्जे वाले जम्मू कश्मीर के विस्थापितों को मनोनयन के ज़रिए विधानसभा में कुछ प्रतिनिधित्व देने पर विचार करने की भी सरकार से सिफारिश की है। Pakistan क्यों हुआ आग बबूला? परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को लेकर आ रही प्रतिक्रियाओं की बात करें तो भाजपा ने जहाँ इस रिपोर्ट का स्वागत किया है, वहीं कश्मीर के राजनीतिक दलों और Pakistan ने इसकी कड़ी आलोचना की है। खास बात यह है कि जो बयान Pakistan दे रहा है, एकदम वही बयान कश्मीर के राजनीतिक दल भी दे रहे हैं। हम आपको बता दें कि जिस तरह Pakistan जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने का विरोध कर रहा है, उसी तरह कश्मीर घाटी के राजनीतिक दल भी अनुच्छेद 370 हटाए जाने का विरोध कर रहे हैं। अब परिसीमन आयोग की रिपोर्ट पर Pakistan कह रहा है कि जम्मू कश्मीर में हिंदू बहुल क्षेत्रों में सीटें जानबूझकर बढ़ाई गई हैं। Pakistan के विदेश मंत्रालय ने भारत के प्रभारी राजदूत को तलब करके परिसीमन आयोग की रिपोर्ट पर आपत्ति भी दर्ज करा दी है। Pakistan सरकार ने इस रिपोर्ट को खारिज करते हुए दावा किया है कि भारतीय परिसीमन आयोग का उद्देश्य कश्मीर में मुस्लिमों को नागरिकता से वंचित करना और उन्हें कमज़ोर करना है। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने अपने बयान में कहा है कि इस कदम के पीछे भारत सरकार की गुप्त योजना छिपी हुई है, क्योंकि विधानसभा क्षेत्रों का निर्धारण इस तरीके से किया गया है ताकि मुस्लिमों की बढ़त को कम किया जा सके। इसके साथ ही पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने कहा है कि भारत इस प्रयास के ज़रिए 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटाए जाने के अपने फैसले को वैधानिक आधार देना चाह रहा है। यही नहीं, Pakistan भारतीय परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को खारिज करते हुए कश्मीर के राजनीतिक दलों के बयान का भी हवाला दे रहा है। क्या कह रहे हैं कश्मीरी राजनीतिक दल? आइए अब आपको बताते हैं कश्मीरी नेताओं ने ऐसा क्या कहा है जिसको आधार बनाकर Pakistan भारतीय परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को खारिज कर रहा है। सबसे पहले बात करते हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस की। फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला की इस फैमिली पार्टी ने कहा है कि वह जम्मू कश्मीर में हर विधानसभा क्षेत्र पर परिसीमन आयोग की रिपोर्ट के असर का अध्ययन कर रही है। पार्टी ने यह भी कहा है कि जब भी केंद्र शासित प्रदेश में चुनाव होंगे, मतदाता भारतीय जनता पार्टी और उसके छद्म चेहरों को सजा देंगे। उधर कश्मीर में Pakistan परस्त और आतंकवादियों की हमदर्द नेता की छवि रखने वाली महबूबा मुफ्ती के नेतृत्व वाली पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने कहा है कि आयोग की रिपोर्ट ने परिसीमन की कवायद शुरू किए जाते समय जताए गए हमारे डर को सच साबित कर दिया है। पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने सवाल पूछे जाने पर कहा है कि किस परिसीमन की बात कर रहे हैं आप? उस परिसीमन आयोग की जो भाजपा की विस्तार इकाई बन गया है। महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि परिसीमन आयोग ने जनसंख्या के बुनियादी मानदंड की अनदेखी की है और उनकी इच्छाओं के विपरीत क्षेत्रों को जोड़ा या घटाया गया है। उन्होंने कहा कि हम इसे खारिज करते हैं, हमें इसमें कोई भरोसा नहीं है।
दूसरी ओर गुपकार गठबंधन से अलग हो चुके सज्जाद गनी लोन की पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने इस मामले पर नेशनल कॉन्फ्रेंस पर ठीकरा फोड़ते हुए आरोप लगाया है कि परिसीमन आयोग के विचार विमर्श में नेशनल कॉन्फ्रेंस के सांसदों ने भाग लिया था और इस तरह उसने परिसीमन की कवायद को अपनी स्वीकृति दी। पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने कहा कि बीते छह दशक में जम्मू कश्मीर विधानसभा की सीटों में कश्मीर की हिस्सेदारी तिरतालीस से बढ़कर सैंतालीस कर दी गई, जबकि जम्मू का प्रतिनिधित्व तीस से बढ़कर तिरतालीस हो गया। पीपुल्स कॉन्फ्रेंस ने पूछा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से कश्मीरी लोगों के अधिकारों को सुनियोजित तरीके से छीनने के लिए कौन जिम्मेदार है। वहीं माकपा नेता मोहम्मद यूसुफ तारिगामी ने परिसीमन आयोग के गठन पर ही सवाल उठाते हुए कहा है कि इसका गठन परिसीमन अधिनियम 2002 के तहत किया गया, लेकिन उसने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की विधानसभाओं का पुनः सीमांकन जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 के अनुरूप किया है, जिसे उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी गई है। वहीं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सैफुद्दीन सोज ने कहा है कि रिपोर्ट पर सरसरी नजर डालें तो इसके अत्यंत नकारात्मक पहलू दिखाई देते हैं, जिसे जम्मू कश्मीर की जनता कभी स्वीकार नहीं करेगी। बहरहाल राजनीतिक प्रतिक्रियाओं से इतर हम आपको बता दें कि परिसीमन आयोग का गठन मार्च 2020 में किया गया था। आयोग को 2011 की जनगणना के आधार पर जम्मू कश्मीर में विधानसभा और संसदीय क्षेत्रों के परिसीमन का काम सौंपा गया था। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जम्मू क्षेत्र की जनसंख्या तिरपन दशमलव बहत्तर लाख और कश्मीर क्षेत्र की अड़सठ दशमलव तिरासी लाख है। उच्चतम न्यायालय की सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई के नेतृत्व वाले आयोग में मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा और जम्मू कश्मीर के राज्य चुनाव आयुक्त के के शर्मा पदेन सदस्य हैं। आयोग के सदस्यों द्वारा अंतिम आदेश पर हस्ताक्षर किए जाने के बाद एक राजपत्रित अधिसूचना जारी कर दी गई है। आइए देखते हैं क्या कह रहे हैं आयोग के सदस्य और भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा।
परिसीमन आयोग का जो कार्यकाल था ये आज तक का था और आज परिसीमन आयोग ने अपने दो साल दो महीने के विचारों उपरांत और सभी लोगों की चीज़ों को अपने ध्यान में रख के आज एक नोटिफिकेशन इशू कर दिया है, इसमें कि ये नब्बे अपनी एसीज हैं, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज, और पांच पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं। तो जो नब्बे अपनी अपनी एसीज हैं उनमें से जो तैंतालीस हैं वो हमारी जम्मू रीजन में हैं और सैंतालीस जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वो वैली रीजन में हैं और इस प्रकार नब्बे रीजन जो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उनको हम लोगों ने बांटा हुआ है पूरे Jammu and Kashmir union territory को। सबसे बड़ा जो ध्यान रखा गया है <clears throat> वो ये ध्यान रखा गया है कि एक ज़िले में ही सारी एसीज हों जो अपने एक ज़िले से संबंधित हैं। पहले असल में क्या था कि जो एसीज थी वो कई कई ज़िलों में बटी हुई थी, तो एक ही एमएलए जो है वो कई ज़िलों में जा रहा है, जिससे लोगों को भी परेशानी हो रही है, प्रशासन को भी परेशानी हो रही है। तो कमीशन ने इस बात का पूरी तरह ध्यान रखा है कि जो एसीज हैं वो एक ही ज़िले के अंतर्गत हों और कोई भी पटवार हल्का जो है, जो सबसे बड़ी छोटी हमारी यूनिट है एडमिनिस्ट्रेशन यूनिट की, उसको तोड़ा ना जाए, वो एक ही कंस्टिट्यूएंसी के अंतर्गत हो।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।